ऐसी हरकतें तभी होती है जब आप क्लासमेट के गत्ते में चीनी रगड़ के फूकते हो। तो प्लीज प्लीज अगर आप नहीं चाहते हो कि आपकी जिंदगी में भी ऐसा हो तो प्लीज। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू pubg तो mobile gameplay वीडियो में। और यार मुझे ये प्लीज बताना कमेंट में कि क्या आपको ये जो ये विंटर वाला मैप है ना भैया, ये जो बर्फ वगैरह गिरा रखी है यहाँ पे, क्या अभी भी पसंद आ रहा है? मतलब जब पहले आया था तब बढ़िया लग रहा था, लेकिन अब यार हर मैच में ये आ जाए यार अजीब सा लगता है। खैर आपको कैसा लग रहा है मुझे जरूर बताना। और यहाँ पे मैं आ चुका हूं जॉर्ज में। अब सबसे पहले तो मुझे गन के नाम पे ये सस्ती बाइसियन मिलती है, ठीक है यार, उससे ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन इन लोगों ने हेल्थ को भी पेल दिया मेरी।
सोलो स्क्वाड था वो। ओ
अब इन लोगों ने मेरी हेल्थ चुराई और मैंने इनकी किल चुरा ली। मतलब मैं यहां आया बाइसियन लेके, मैं तो बोल रहा था भैया अब मैं ठिल जाऊंगा, लेकिन मैंने देखा एक नोक बंदा, तो यार उसकी पेटी ना बनाऊं ऐसा होगा नहीं कभी।
यार नो
और उसी के साथ टाइम आ गया है बदला लेने का, है ना, क्योंकि जहां तक मुझे पता है यही वो लोग थे जिन्होंने हेल्थ की ऐसी तैसी कर रखी थी मेरी। और देखो क्या दिन आ गए भैया, गन के नाम पे मेरे पे बाइसियन और ये U M P forty five थी। चलो भैया अब सकारेल मिल गई है, गोली नहीं है लेकिन कोई बात नहीं यार, देखो मेरे पीठ में टंगी है, चौड़ तो बड़ी है कम से कम, उस बाइसियन से करोड़ गुना ज्यादा बढ़िया है एक खाली सकारेल। और उसी के साथ यहाँ पे U M P forty five लेके मैं रस कर गया इन पे, है ना, क्योंकि एक बंदा नॉक था, लूट के नाम पे मेरे पे बस U M P forty five और दस गोली वाली सकारेल थी। तो मैंने बोला यार चाहे कुछ भी हो रस तो करना ही पड़ेगा, और रस किया। और देखो भाई इनके पास क्या ही खतरनाक लूट है, मतलब यार उतरते ही एम फोर उम फोर मिल गई और मैं बाइसियन लेके भग रहा था आधी हेल्थ में, आधी से भी हेल्थ कम थी। खैर वो सब छोड़ो यार, हमारे भाई हमें हीलिंग वूलिंग दे देते हैं। तो जितनी भी पेटी थी यहाँ पे सारी लूट ली, क्योंकि यार लालची इंसान बहुत हूं मैं। तो लूटने के बाद अभी आगे की तरफ गोलियां चल रही है, ठीक है, वो भी दबा के। और जब भी गोलियां चलती है ना भाई, मेरे साथ एक ही सीन होता है दिमाग में कि भाई जल्दी पहुंच जा, गन पीछे डाल, अंधा भग नंगा भग, क्योंकि अगर जल्दी नहीं पहुंचा तो वो आपस में लड़ भिड़ेंगे और मुझे किल नहीं मिलेगी। और कई बार इसी जल्दबाजी में मेरी खुद की पेटी बन जाती है।
यार
और यहाँ पे इस भाई की टीम आगे गोलियां चला रही है ना, आपस में लड़ भिड़ रहे हैं लोग, और हमारे भाई यहाँ पे मजे कर रहे हैं बिल्कुल। कौन सा गत्ता फूकने आए थे साइड में। खैर छोड़ो यार, उन भाई की सीधा पेटी बनाई और अब आगे जा रहा हूं क्योंकि आगे भी गोली चल रही थी बिल्कुल।
और जैसे मैं थोड़ा आगे गया भैया लेफ्ट राइट दोनों तरफ बंदे उछल कूद कर रहे हैं। तो एक को तो मैंने नॉक नूक कर दिया, दूसरे बंदे को बहुत लो कर दिया है हेल्थ में। और अब देखते हैं क्या होता है।
देगा पूरा राइट
और इन लोगों का पता नहीं क्या ही सीन है यार, ये कंटेनरों के ऊपर थे तब भी उछल कूद कर रहे हैं। ठीक है, ये बंदा नीचे आया फिर भी उछलते हुए आ रहा है।
खराब। मुझे मार रहा था दल्ला।
और भाई यहाँ पे तो मेरी कोई इज्जत ही नहीं की गई। मतलब मैं यहाँ नीचे हूं, है ना, नीचे उछल कूद के मैं आया यहाँ पे तेजी से इसे पेलने, और हमारे भाई हमारे टीममेट को गोलियां पेलने। यार यार मैं भी यहीं खड़ा हूं, थोड़ी इज्जत दे दो यार, थोड़ी गोली मेरी तरफ फेंक दो। खैर अब क्या ही कर सकते हैं यार, पूरे टीम की तो पेटी बना दी मैंने, तो आगे बढ़ने का टाइम आ गया है। तो मैं वापस जा ही रहा होता हूँ, है ना, सोचता हूँ क्या पता थोड़ी और लूट पड़ी हो, यहाँ पे उठा लूंगा रास्ते में। लेकिन उतने में क्या होता है, दोबारा से जहां से मैं आ चुका हूं वहां पे पता नहीं कहां से फिर से बंदे आ जाते हैं और उछल कूद करके लूट रहे हैं वो लोग। और क्योंकि यार कोई बड़ा स्कोप तो है नहीं मेरे पे, तो डीपी में होलो साइट लगा के पेला मैंने। और वो बंदे को लग रहा होगा यार कोई नहीं यार नॉक हुआ हूं मैं, नीचे जाऊंगा मजे से रिवाइव मिलेगा। लेकिन हम दोनों इतने ढीठ ना भाई, तब तक गोलियां चलाई उस पर जब तक पेटी ना बने। क्योंकि आपको मेरा नारा पता ही है यार, गोली चलनी चाहिए तब तक पेटी ना बने जब तक। और अब उसके टीममेट की बारी है। अब देखो हम लोगों ने इसकी अभी सीधा पेटी नहीं बनाई है। और ऐसा नहीं है कि भाई हम ये कह रहे कि जाने देते नहीं यार, अपन लोग मिट्टी दिल इंसान हैं, पेटी जरूर बनाते हैं। लेकिन अभी क्या है सीन देखो, अगर क्या पता इसका कोई यहाँ पे टीममेट हो और उसके नॉक होने की वजह से क्या पता वो रिवाइव देने आ जाए उसे, तो अपनी एक और किल बढ़ जाएगी, है ना, उसकी पेटी तब बना लेंगे। लेकिन भैया कोई आता नहीं इसको बचाने, तो पेटी बनी जाती है भाई की, और अपन लोग अभी यहां से निकल लेंगे। तो जोर उतरते ही 10 किलो हो चुके हैं ना, सस्ती जो भी लूट है, है। स्कोप के नाम पे सिर्फ लाल बिंदु और होलो होलो पड़ा है मेरे पे यार। और ऐसा नहीं है कि मुझे स्कोप ना मिला हो, नहीं यार, अभी रिकॉर्डिंग जब ये वॉइस ओवर कर रहा हूं ना मैं, मैंने देखा मुझे चार एक्स मिला था, लेकिन क्यों और मुझे नहीं पता मुझे क्या ही हुआ, कौन से नशे मैंने कर रखे थे, चार एक्स मैंने फेंक दिया बिल्कुल, ठीक है। और क्यों फेंका मैं अभी पूरी जान लगा के सोच रहा हूं, लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा हूं भाई। और अभी जो चार एक्स फेंका ना, उसकी सजा मुझे यहां पे मिलेगी बिल्कुल।
अब यहाँ पे मेरे पे अगर चार एक्स होता तो शायद शायद मैं कुछ उखाड़ पाता है ना, क्या पता उस बंदे को नोक नूक कर देता। लेकिन अब चार एक्स था नहीं है ना, होलो लगा के चलाओ भाई, क्या ही कर सकते हैं। खैर कोई बात नहीं यार, हील हूल ले ली मैंने भाई से। भैया ऐसे दिन आ गए थे, हील के नाम पे सिर्फ बैंडेज था मेरे पे। हमेशा ऐसी होते यार, जोर जो मैंने देख लिया है कई बार मैं जोर जाता हूं और हीलिंग हुलिंग होती नहीं मेरे पे ढंग की। खैर आप क्या ही कर सकते हैं। बगल वाले घर पे भी एक बंदा था, फुटस्टेप आ रहे, तो मैं बोलता हूं इस भाई पे नेट किया जाए क्यों ना, और नेट से एक बंदा ठिल जाता है। भाई मैं ये चीज देख पा रहा हूं कि यार धीरे धीरे करके मेरे सस्ते नेट थोड़े से महंगे हो रहे हैं। और ढीठता भाई पूछो मत यार, मतलब हील करने का टाइम आ चुका है, है ना, हेल्थ की ऐसी तैसी हो चुकी है। बंदा ए डब्ल्यू एम पटका रहा था वहां से, लेकिन उसके बाद भी बगैर हील करे मैं स्प्रे मारता हूं उस पे डीपी का। और हमारे भाई की नाकाम स्पाइडरमैन बनने की कोशिश। अरे भैया यार देखो मैं ढीठ हूं, उस भाई को लगा होगा कि भाई उसने मुझे दो चार गोलियां पेल दी है ना, नेट नूट फेंक दिया तो मैं हीलिंग करने बैठ जाऊंगा। लेकिन उसे क्या पता था कि भैया मैं एक बहुत ज्यादा ढीठ बंदा हूं जो किल का बहुत लालची है। तो मैंने बोला यार हील को कैंसिल कुंसिल किया, दो ढाई बंदे नॉक किए, उसके बाद आखिरकार जाके मैंने हील किया। खैर यहाँ पे उसकी तो मैंने पेटी बनाई दी है, लेकिन अभी एक आध बंदे इस सामने वाले घर में जिंदा है। और देखो गलत सीन, अब यहाँ पे मैं क्या बहाना दूं भाई, मैं तो समझ नहीं पा रहा हूं। ठीक है मैं पूरी जान लगा रहा हूं सोचने की, एक बढ़िया बहाने की, लेकिन यार कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। और ऊपर से वो रश भी कर रहा है हम पे। तो भाई सोचते कि उन्होंने नॉक कर दिया है ना, रश करके हमें पेलेंगे, रिवाइव नहीं देते अपने टीममेट को। तो खैर इनको तो पेल दिया, अब सही है सीन। और देखो यार, देखो मैं बहाना नहीं बना पाया तो प्लीज कमेंट में मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि यहाँ पे मुझे क्या बहाना देना चाहिए था। क्या मुझे ये बोलना चाहिए था कि मेरे पे ए के एम थी, उसके बाद भी वो एम फोर से पेल गया भैया pubg, ठीक से गोलियां नहीं लगती। जो भी हो यार आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ताकि आपका भाई आगे वीडियोस में अच्छे बहाने दे सके। जब मैं नॉक हूं तब मैं बढ़िया बिल्कुल जहर बहाने दे सकूं यार। कमेंट जरूर करना यहाँ पे बहाना क्या होना चाहिए था नॉक होने का। खैर उसके बाद जैसा कि मैंने बोला था यार, एक बंदा ए डब्ल्यू एम चटका रहा है, मैं फिर भी गोलियां पेल रहा हूं। तो हाँ ए डब्ल्यू एम मैंने चुरा ली है, लेकिन यार ए डब्ल्यू एम मिलने के बाद अभी ग्रोजा की भूख खत्म नहीं हुई थी, तो ड्रॉप हुआ है भाई, और कोई आया नहीं लेने तो मैं ही पहुंच गया। और ड्रॉप में ग्रोजा मिल गई है भाई को, और ग्रोजा प्लस ए डब्ल्यू एम है, और बंदे ना पेले यार, गलती से हेडशॉट ना हो, ऐसा बहुत ही कम होता है। खैर उसके बाद वहां से मैं निकल लेता हूं, है ना। यहाँ पे आ ही रहा होता हूं कि पीछे से वो जो बड़ी बिल्डिंग होती है ना स्कूल के बगल में, वहां से बंदे बैरल वगैरह पटका रहे हैं। मतलब मुझे नहीं पता वो लोग क्या सोच रहे हैं कि भैया इतना सस्ता रिकॉइल है बैरल का कि वहाँ से यहाँ तक मुझे पेल देंगे, लेकिन चला रहे हैं तो मैंने बोला ठीक है यार वो बैरल चला रहे हैं, मैं ए डब्ल्यू एम वगैरह चलाता हूँ। और उतने में ही वो लोग भग के ओपन में आ चुके हैं। तो तैयार हो जाओ यार मेरे गलती से हेडशॉट के लिए।
पीछे वाले पे डब्ल्यू
अब पहले जब मैं यहाँ पे रुका था ना, मुझे लगा था यार एक आध बंदे होंगे, मस्ती में चला दी होगी बैरल, है ना, गलती से निकल गई होगी गोलियाँ इधर उधर। यहाँ पे आके पता चलता है भैया पूरे चार बंदे बैठे हैं यहाँ पे। लेकिन यार चार हो चाहे चौदह बंदे हो यार, अपन को तो रस करना है और पेटियाँ बनानी है। तो इस बंदे की तो यहाँ पे पेटी बन गई और एक को नॉक करके रखा ही है और बाकियों की भी फुटस्टेप आ रही है यहीं से। और दूसरे बंदे की भी पेटी मैं बना ही चुका हूं, है ना, क्योंकि यार देखो यहाँ ओपन में कब किल चोरी हो जाए क्या पता भाई, किसी का भरोसा नहीं है कौन कहां से आ जाए, कब कहां से किल चुरा ले यार, इसलिए मैंने सीधा पेटी बना ली। और अभी सीन ऐसा यार, हमारे पीछे एक बंदा है जिसके फुट स्टेप आए थे, लेकिन उसके बाद वो किधर गया यार वो मेरे ख्याल से उसे भी नहीं पता होगा भाई, बिल्कुल गायब हो चुके हैं। मैं कोशिश कर रहा हूं टीपीपी लेके कि भाई कहीं गलती से दिख जाए, और मुझे शक होता है उस दीवार पे, है ना, ये जो अजीब सी दीवार है ना मेरे बगल में, मतलब आधी टूटी है, कोई मतलब ही नहीं है वहां पे दीवार होने का, लेकिन दीवार है। खैर दीवार को छोड़ो, अभी क्या है भाई, एक बंदा मेरे सामने भी है, है ना, वो भाई खिड़की से पीक दे रहा था पहले, मैंने जैसी ग्रोजा खोली उसके ऊपर, भाई ने भैया देखना ही छोड़ दिया, मतलब शर्मा टैप गए भाई। भाई ने बोला यार मैं नहीं देख रहा तुम्हें, तुम करो जो करना है। तो मैंने बोला पहले इसे पकड़ते हैं जो पीछे बैठा है।
तो ये
और आखिरकार भाई ने अपना मुखड़ा दिखाया, मतलब ये गाड़ी के यहीं साइड में कहीं खड़ा था, मुझे कद्दू भी नहीं दिख रहा था ऊपर से, लेकिन हाँ नीचे आने के बाद भाई दौड़ते हुए चले आए। और अब देखो यार मेरे टीममेट के सस्ते नशे देखो आप।
इसे पैन दिखाता हूँ तब दौड़ के अबे यार।
हम मेरे गलती से हेडशॉट की बात नहीं करेंगे, बिल्कुल बात नहीं करेंगे, बात करते हैं हमारे भाई क्या कहना चाह रहे थे। तो मेरा टीममेट बोलता है भाई मैं इसे पेन दिखाता हूं, ये दौड़ते हुए आएगा। अरे भैया मुर्गा है क्या, वो दौड़ते हुए आएगा? और मुझे नहीं पता मैंने ये क्यों बोला कि मुर्गा पेन देख के दौड़ते हुए आएगा, लेकिन यार कोई बंदा पेन देख के दौड़ते हुए क्यों आएगा भाई? अगर उसने सस्ता गत्ता नहीं फूका है तो क्यों कोई भी पेन देख के दौड़ते हुए क्यों आएगा? मुझे नहीं पता यार मेरे टीममेट का दिमाग कैसे चलता है भाई, कुछ भी कर देता है भाई ये लौंडा, कभी भी खतरनाक है हमारा भाई। और देखो अगर आप ऐसे खतरनाक बनना चाह रहे हो ना भाई, प्लीज मत बनना, क्योंकि ऐसा खतरनाक बनने के लिए सस्ते नशे और गत्ते फूकने पड़ते हैं और मैं नहीं चाहता यार आप में से कोई ऐसा करे। साधारण रहो बिल्कुल, ठीक है। ऐसे पेन दिखाना ये सब नशे करोगे ना भाई, किसी दिन पेटी बनी मिलेगी आपको साइड में बिल्कुल, और जो केडी जाएगी आपकी वो अलग है। खैर अगर आप अभी भी खतरनाक बनना चाहते हो तो मैं बताता हूं, तुम्हारा भाई बताएगा कि क्या करने से आप खतरनाक बन जाओगे बिल्कुल। तो देखो यार, अगर आपका, आपको जो लाइक का बटन दिख रहा है ना वीडियो में, अगर वो अभी तक नीला नहीं है तो यार उस पर अंगूठा इस कदर पे लो, बिल्कुल चौड़ में पेलना, और अंगूठा पेलते ही जैसी लाइक का बटन नीला होगा ना, आप खतरनाक बन जाओगे कतई।
इधर है वो लोग।
Enemies ahead!
और अगर आप खतरनाक बन चुके हो, और हाँ ये लाइक बढ़ाने की निंजा तरकीब थी, लेकिन यार ट्राई करके देखो, क्या पता आप खतरनाक बन जाओ, है ना। मतलब दिक्कत क्या है, अगर एक सिंपल लाइक पेलने से आप खतरनाक बन जाते हो तो दिक्कत कहाँ आ रही है। और आपको अगर चार गुना और खतरनाक बनना है तो भैया जीप से लाइक करो यार। जीप से लाइक करके कोई कैसे खतरनाक नहीं बन सकता यार, मेरे से तो ना हो पता भाई, मैं तो खतरनाक नहीं हूं, लेकिन हाँ आप ट्राई करके जरूर देखो जीप से करना। लेकिन अगर पहले से ही नीला है तो देखो यार स्क्रीन गीला करके कुछ गलत सीन हो जाएंगे फोन के साथ, तो अंगूठे से भी कर सकते हो। लेकिन यार चार गुना बनना है तो भैया जीप से बिल्कुल। खैर वो सब छोड़ो, फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे आ रखा हूँ, आपने लाइक पेल ही दिया होगा यार, भरोसा है आप लोगों पे। और यहाँ पे इन लोगों ने समोक बना दिया है, मतलब यहाँ ड्रॉप हुआ था, एक लालची बंदा लेटते हुए ड्रॉप को लूट रहा था, उसे तो मैंने नॉक कर दिया, लेकिन उसको रिवाइव मिल चुका है ना, बिल्कुल एक बंदा था ऊपर, तो अब वो नीचे से रश कर रहे होते हैं। अब पहले मुझे लगा था कि दोनों बंदे नीचे कूद के ऊपर आ रहे होंगे, है ना, कोई डेढ़ आईक्यू गेम प्ले चल रहा होगा इनका, लेकिन बाद में भैया मुझे फिर से ऊपर से घिसड़ने की आवाज आती है और उसके बाद वो बंदा कूदता है, कतई 200 आईक्यू गेम प्ले हो जाता है। और हमारे भाई यहाँ ऊपर साइड वाले कमरे में कूद के 200 आईक्यू गेम प्ले करने की कोशिश, है ना। लेकिन देखो यार अपना तो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले, अपन को तो बस स्कोप खोल के बंदे पेलना आता है। तो मैंने देखा अच्छा ये भाई कुछ आईक्यू ईक्यू करने की कोशिश कर रहे हैं, मैंने डेड पैड गोलियां पेली वहां पे ग्रोजा से। और इसके बाद दो ही बंदे होते हैं ना, ड्रॉप में क्या था मैंने देखा भी नहीं, क्योंकि क्या करना है यार, ए डब्ल्यू एम पड़ी है मेरे पे, ग्रोजा पड़ी है, और क्या चाहिए जिंदगी में भाई, कुछ भी नहीं चाहिए। और मेरे पे ए डब्ल्यू एम की 30 गोलियां पड़ी है यार, तो अब तो कुछ चाहिए ही नहीं, सफल हो चुका है ये मैच। और उसके बाद एक गाड़ी दिखती है मुझे यहाँ पे। अब एक गाड़ी हमारा पीछा कर रही होती है, तो मैंने बोला यार क्यों ना इन्हें इस घर पे रोक के पेला जाए। और जैसे मैं घर के पास जाता हूं ना, अलग ही गलत सीन होते हैं।
और
ऐसी हरकतें तभी होती है जब आप क्लासमेट के गत्ते में चीनी रगड़ के फूकते हो। तो प्लीज प्लीज अगर आप नहीं चाहते हो कि आपकी जिंदगी में भी ऐसा हो तो प्लीज सस्ते नशे मत करना कभी। और मेरी ये सस्ती एडिटिंग वगैरह खत्म हो गई हो तो अब मेन बात पे आते हैं, ये क्या था और ये क्यों था, क्यों क्यों था ये भाई? अब ये pubg की गलती थी या वो बंदा गत्ते फूक के खेल रहा था? यार मे, मेरे समझ के पार है भाई, मैं पूरी जान लगा दूंगा ना, मैं नहीं समझ पाऊंगा। वो मुक्के पेल रहा है भाई बंदा। अब या तो उसकी गन नहीं आई बाहर या उसके हाथ में गन दिख रही थी नहीं दिख रही थी, यार मुझे नहीं पता। मुझे इतना पता है कि यार मैं एक गलती कर बैठा, मैंने बिल्कुल ओपन में गाड़ी रोकी है ना, क्योंकि मैंने सोचा था घर पे रोकूंगा, लेकिन घर पे चार बंदे बैठे पड़े हैं तो ओपन में रोकनी पड़ी, लेकिन उसकी वजह से मैं बच गया भाई। और जैसे ही मैं वापस रिवाइव हुआ भाई, मैं मैं अपने काम पे लग गया दोबारा, जो कि है बंदे ठिलाना। एक नेट से दो नॉक हो चुके हैं वहां पे भाई, दो नॉक का तो महंगा नेट था यार ये तो। और उसी के साथ एक ग्रोजा का स्प्रे से तीसरा बंदा भी नॉक। तो सोचो अगर मैं यहां पे गाड़ी रोकता तो मैं भैया लिख के दे सकता हूं कि पेटी बनना तय था बिल्कुल।
ऊपर।
चार बंदे, ठीक है, इस घर पे चार बंदे बैठे हैं, मैं गाड़ी भगाते हुए ला रहा हूं। एक गाड़ी में, गाड़ी के, गाड़ी में शायद तीन बंदे थे, तीन बंदे पीछा कर रहे हैं। इस घर पे चार बंदे बैठे भैया, वो तो पता नहीं क्यों मेरा दिमाग चल गया कि भाई यहां पे रोकूंगा तो ठिलूंगा। मैंने आगे जाके रोकी, आगे जाके भी ठिल गया मैं, लेकिन भाई बच गया आखिरकार। तो भैया देख लो यार, अगर आप के गाड़ी पीछा कर रही है ना तो मेरी गलती मत करना। देखो मैं हमेशा बोलता हूं कि कवर वाली जगह में रोकना, मैं यहाँ पे बेशक रोकता, घर के अंदर जाता, लेकिन सीन क्या हुआ, यहाँ पे चार बंदे बैठे पड़े हैं, तो मुझे थोड़ा उधर रोकना पड़ा और थोड़ा टाइम लग गया यार कवर पे जाते हुए। और हाँ ये बहाना ही दे रहा हूँ मैं, मैं कुछ और भी कर सकता था, लेकिन जो भी हुआ सही हुआ यार। मतलब वो बंदा मुक्के पेल रहा था तो मैं बच गया भाई। और क्या चाहिए जिंदगी में, मैं जिंदा हूं, मेरी पेटी नहीं बनी है, इससे ज्यादा नहीं चाहिए यार मुझे pubg में। और ग्रोजा और एडब्ल्यू एम भी है, तो हाँ अब बंदे ठिलाते हैं।
गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल।
अब मुझे कचड़े का तो नहीं पता, लेकिन भाई अगर हमारे भाई के घर में किसी ने ये बेसुरी आवाज का गाना सुन लिया ना, भाई को जरूर निकाल देंगे घर से, ये मैं लिख के दे सकता हूं भाई। <laughs> मजाक कर रहे हो यार, मतलब क्या ही सुरीला गाया यार, भाई को भेजा जाएगा बिल्कुल। डांस india डांस में भाई को जरूर पार्ट मिलेगा। क्या ही, क्या ही खतरनाक गाया यार भाई ने, है ना, अलग लेवल पे गाना था ये। खैर गाने को छोड़ो, उसके, उसी के साथ मुझे एक सांप दिख गया है तो इसकी पेटी बना देते हैं, इसे ही बाहर निकाल देते हैं लॉबी से।
अब हमारा सांप बना हुआ बंदा सुधर गया था, ठीक है, मतलब पहले लेट रखा था, मैंने दो गोली चलाई जो कि नहीं लगी है ना, सस्ती स्नाइपिंग क्या कर सकते, लेकिन भाई सुधर गए थे। भाई ने बोला नहीं यार सांप नहीं बनूँगा, मैं उठ के खेलूँगा, पत्थर के पीछे कवर लूँगा। लेकिन जब तक भाई सुधरे तब तक बहुत देर हो चुकी थी और मेरा गलती से हेडशॉट भी लग गया भाई को, तो भाई ठिल गए बिल्कुल। अब क्या हो रखा है भैया, आगे स्मोक वगैरह बन रखे हैं, वहाँ से एम टू फोर पटकाई जा रही थी मेरे पे। तो यहाँ से मैं बस कोशिश कर रहा हूँ कि दिख जाए बंदा, भाई स्मोक से भगते हुए दिखता है बंदा, बिल्कुल नंगा है। पहले मुझे लगा मीटअप का सीन है, लेकिन बाद में पता चलता है भैया मीटअप मूटअप कुछ ना हो रहा है। यहाँ पे ये लोग भग के जोन में आने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो लोग जोन में है नहीं, है ना, तो गाड़ी है नहीं लॉन्डो पे, भग के आने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे मैं बहुत पेलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन यार सस्ती स्नाइपिंग क्या ही करे। फिर मैं बोलता हूँ चलो भाई ओपन में जाके पेलेंगे, और ये नंगा भग रहा है यार, देख के गलत टाइप का सीन लग रहा है बिल्कुल यहाँ पे। और कई सारी गोली बर्बाद करने के बाद मैं समझ गया यार मेरे से ना हो पाएगा, तो मैंने ग्रोजा चला दी। और आखिर में आखिरकार लग ही गया भाई गलती से हेडशॉट। मतलब मैंने उसके कंधे पे पेली थी गोली, लेकिन हेडशॉट लग गया यार, सही है। मेरे ख्याल से वो आगे आ गया होगा इसलिए सर पे गोली लग गई। खैर जो भी हो यार, अपने को क्या, अपने को हेडशॉट से मतलब है। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। जाते जाते लाइक के बटन को मत पेलना, मतलब यार इतने सारे गलती से हेडशॉट, उस महँगा नेट और हमारे भाई के महँगे गाने के लिए यार, कचड़ा कुचड़ा वाले गाने के लिए लाइक बनता है यार, लाइक के बटन को पेल दो, नीला टाइप कर दो बिल्कुल। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहाँ पे ना भाई ऐसे गलत सीन भैया, ऐसे नशे चलते रहते भैया, टोटल मजा आता है। तो हाँ सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय। और ये गाना सुनते हुए जाओ।
गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल।